तो इन से मिलें, इनको तो आप जानते ही होगे, one of the most biggest and famous gaming YouTuber of India, Beast Boy Su और अब भी इनोंने हाली में ही एक ऐसे वीडियो पोस्ट की थी, कि why my channel is dying सही में, one of the biggest YouTuber in India और उनका चैनल मर रहा हो, is really surprising और अगर आप उनके अभी भी views देखोंगे, तो आप बोलो गई किया यह इतने बुरे नहीं हैं, लेकिन अगर आप उसके पहले के standards से compare करोगे उसके views को, then of course यह पहले से कम थे, और इतना यह नहीं, बागी भी बहुत सारे big YouTubers, gaming YouTubers, जिनका main content ही gaming था, वो बंदे भी अब gaming content को जा रहे हैं, and they are making reaction videos, और in real life content, जैसे, रचितरू, मिचपैट, आयम विक्सु, एंडूबी, तनमे भट और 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 बहुत सारे ऐसे YouTubers, अब gaming content को छोड़ के जा रहे हैं, and this is having a big impact on Indian gaming community, but ऐसा क्यों हो रहा है, तो यहार आज के वीडियो में हम इसे के बारे में बाद करने व ग्रोही नहीं होई है, and future में भी नहीं हो पाएगे, अगर चीजे इसी तरह चलेंगे, तो जो सबसे बड़ा, and मेरी लिए सबसे में रिजन है, of why Indian gaming community is dying, वो है कि all the big names of Indian gaming YouTubers, they are all living gaming content, YouTubers like, रचितरू, Midpat, Andrew B, even Tanmay Bhatt, इन सारे YouTubers ने gaming content बनाना छोड़ दिया, and now they are making content like reaction videos, और in real life content, और यह इतना बड़ा drastic shift क्यों आया हैंगे content में, you may ask, and यह इसलिए आया है, क्योंकि these things are in trend right now, यह चीज़े अभी trend में हैं, और इसलिए इन big YouTubers ने अपना content ही पूरा shift कर दिया है, for some views, यह आज अकल तो हर एक big YouTubers के कम से कम 3-4 channels होते हैं, and उन में से एक channel बस reaction के लिए होता है, but in case of these guys, इनका तो main channel ही अब एक reaction channel बन चुका है, where they just react to memes or funny videos, और यह बस यहाँ पर नहीं हो रहा, even बहार के YouTubers भी आप यह सब काम करना चलू कर दिया, like Radal, उसके GTA 5 के videos कितने funny होते थे but now, वो भी एक reaction type of content बना रहा होता है, they are still funny, but still यह उसके GTA 5 वाले videos, वो बहुत ही मज़दार होते थी, but now, वो भी ऐसे content नहीं बना रहा है, क्योंकि यह अभी बस पोरे worldwide reaction content बहुत ही peak पे चल रहा है, like, जिस content को बंदे पहले roast क्या करते थे, अब सब वही करने लगे है, और आप मेरे से बोलोगे क्यार, इनके gaming content छोडने से इतना बड़ा क्या effect पढ़ रहा है, Indian gaming community पे, लेकिन भाई effect बहुत बड़ा पढ़ रहा है, क्योंकि भाई, इनकी audience बहुत ही dedicated orders होती है, जो कि बस इनके videos देखती है, और किसी और YouTubers को पसंद नहीं करती है, still भाई, उनको gaming की हलकी फूर की knowledge हो जाती है, थोरे बहुत games ही, थोरे बहुत games की ही, लिकिन कोई knowledge को होती है, और इनमेंसे भाई, हलका support और क्या पता, अलगला games को भी देखने लगे है, और उससे भाई, दूसरे जो बंदे होते हैं, जो कि इतने grow नहीं हुए होते हैं, उनको भी हलकी फूर क games को बारे में भी जाने, और उनके videos भी देखें, क्योंकि gaming community तब ही build होगी, जब audience को हर game की knowledge होगी, और क्योंकि आप इन YouTubers नहीं gaming content बनाना छोड़ दिया है, तो आप इनके audience में gaming content इतना नहीं देखती है, और इसी वज़ा से बहुत सरे YouTubers के भी views डाउन होने लगे हैं, क्यों क्योंकि इन जैसे बहुत big YouTubers में, जिनका main content ही gaming था, यार, gaming से जो popular हुए थे, उन्होंने game के लना बंद कर दिया, यवना अगर आप बंदे GTA 5 भी video बनाते हैं, तो उस पे भी views नहीं आते हैं, क्यों नहीं आते हैं, क्योंकि भाई, अब इन big YouTubers ने भी GTA 5 पे video बनाना बंद कर हैं, तो उसका trend कम हो रहा हैं, भाई, and you need to know, यार कि इनके 5, 6, mid-pad के 10 million से जादा YouTubers हैं, and उस बंदे का इतना drastic change आना in content, of course, Indian gaming audience को भी influence करता है, and उनका बे ध्यान भाई, अब हट जाता है, from gaming content to other content, because they are big names in Indian gaming YouTubers, and बस gaming में नहीं, in YouTube, they are big names, भाई, और अगर इन जैसे big YouTubers, एक अलग initiative लेकर, अलग-अलग games के लापे चलू करते थे, जैसे techno gamers ने किया है, तो भाई, इससे Indian gaming community का बहुत फायदा होता, क्योंकि दैन भले ही, इनके views कमाने लगते, लेकिन अगर ये सही में, एक real gamer होते, तो ये अलग-अलग games भी ट्राय करते, without caring about views, and इससे Indian gaming community का फाय गेम होती है, उनके बारे में बढ़ा चलता, अगर कोई small YouTubers वैसी गेम खेलता, तो उसको views मिलते है, क्योंकि audience को उस game के बारे में knowledge होती, and भाई, इसलिए इन big YouTubers का बहुत बढ़ा हाथ रहता है, gaming community को आगे फैलाना, या उसको बढ़ा करना, भाई, इनके दूसरे content बनाने से इनके audience में भी बहुत large impact आया, अब उनका ध्यान भी भाई, gaming content से हटकर, अब memes या reaction content पर चला गया, तो this effect भाई, ये effect करता है, audience को on YouTube, if you ask me, यार मेरे खास से 2018 से 2020 या 21 का सबसे golden time था, to make a gaming content या gaming channel, क्योंकि उसमें यार भले ही तीन जग गेम से trending थी, लेकिन स्टिल, यूट्यूबर्स या फ्रीफाय वाले यूट्यूबर्स उनका चैनल भी dead हो रहा है, क्योंकि आप बंदों का interest ही रहा है, they are all doing the same thing, and they are also leaving तबची content, और इसी वज़ा से यार, आम जो gaming, वो बहुत ही नेरो हो चुकी है, इंडिया में, और जो दूसरा reason है ना, जिस वज़ा से इंडियन gaming community मर रही है, वो है the audience, तो यार, इंडियन audience यार, gaming content के audience, जो भी है, वो most like big YouTubers के होती है, and like I say, they are very dedicated, and, and सबसे जो बुड़ी बात होती है, about these kids, वो ये है कि यार, ये ये numbers से जज़ कर लेते हैं, कि ये बंदा अच्छा content बनाता है कि नहीं, अगर आपके subscriber कम है, या आपकी video पे views कमा रहे हैं, तो आप भले ही कितना भी अच्छा thumbnail बना लो, ये बच्चे उस पे click नहीं करेंगे views देखकर, and भाई, ये एक बहुती बड़ी problem है audience की, क्योंकि I think audience को chance देना चाहिए हर एक video को, भले ही जितने भी उस पे views आयों, भले zero views भी आयों, अगर उस बहुत सरी videos, millions वाले subscribers वाले YouTubers से भी ज्यादा बहतर होती हैं, लेगर इस टिल बंदे उस पे click नहीं करते हैं, या click भी करते हैं, तो सिदह महाँ से निकल लेते हैं, क्योंकि मेरी numbers कम हैं, मेरी subscribers and views कम हैं, and बंदे उसी पे मेरी video को judge कर लेते हैं, या इस पे तो views कम हैं, मतलब बहुत ही बिकार होगी, और ये एक बहुत ही घटिया चीज है, मैंने बहुत सरे ऐसे YouTubers देखें यार, जो कि बहुत ही बढ़िया gaming content बनाते हैं, उनकी gameplay video या उनके gaming content बहुत ही अच्छे होते हैं, लेकि उनको जादा views नहीं आते हैं, क्योंकि बंदें उनको judge कर लेते हैं, उ और ये छोटे YouTubers को भी chance देना चाहिए, एक बार उनकी videos देखकर कि उसकी video कैसी है, और उसको एक feedback भी प्रवाइड करना चाहिए, ताकि यार Indian gaming community भी ग्रो हो, और उनको भी अच्छे फिल हो कि अब I am doing something good, लेकिन यहाँ पर भाई, जो बंदें भी आता है YouTube पे, they upload 3-4 videos and then वो छोट के चल जाते हैं, क्योंकि उनको वो subscribers या views नहीं मिलते हैं, and I know, क्यार ये जो YouTubers थे, they are not true gamers, वो बस यहाँ पर views के लिए ही थे, and they are still sometimes making gaming content, लेकिन आप वो बहुत ही rarely gaming content बनाते हैं, जब उनके पास reaction video के ideas खतम हो जाते हैं, तो यार ये हलके वलके points थे, जो कि मैं highlight करना जा रहा था, कि क्यों यार, Indian gaming community मर रही है इंडिया में, and पहले सी वो community इतनी कोई बड़ी नहीं थे, लिके अब उसका और downfall हा रहा है, क्योंकि आप बहुत सारे big YouTubers सी gaming content बनाना छोड़ रहे हैं, and that is really damaging, अगर इन जैसे big YouTubers भी अलगले games के content बनाते, तो भाई, एक audience बिल्ड होती है, and वो audience बहुत ही help करती, उन YouTubers को जो कि small होते हैं, क्योंकि देन वो audience चाकर, हमारे चासे small YouTubers को help करती है, एक fanbase बेस बनाने में, but unfortunately ऐसा नहीं हो रहा है, and मैं देखता हूँ यार, मैं बहुत सरे ऐसे channel देखता हूँ जो कि एक-दू सार से लगे में YouTube पे, and they are making content everyday, वो हर भी, अब बहुत ही difficult हो चुका है, क्योंकि हमारे पास वो audience नहीं है, जिस पे हम rewrite कर सके, या हमारी videos देखे, तो या, it's unfortunate, तो यार, यही थे, पॉलो आप भी बनाओंगा, क्यार, और क्या problems हैं हमारे इस gaming community में, क्यों ही पूरी रा समर रही है, और क्या इसका को future है भी कि नह तो यार, future में इसके बारे में बात करेंगे, यार, यह पूरे एक rant टाइप video था, मैं बस अपने दिल की बात करना चाहरा था, इस video में, तो मैंने वो की है, and I hope आपको ये video बहुत ही पसंद आई हो, अगर आये यार, तो please like this video, subscribe करो, straight कर इस video के यार, बचाओ दूसरे बंद को, जो के एक दूसरे को समझे, and at least feedback provide करें, तो भाई, अब मैं मिलूंगा आपको बने अगले video में, till then, please take care of yourself, and bye कर दो आये याओ कि झाल कि आपको ये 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 जड़ी, कि आपको ये टारे लोग।